हुआ हाइग वेरी चैनल अल हननने आप सभी का स्वागत है आज मैं यह दो सिधा जो पु delivered का जो बर्डर बनता है या रेब बाडर इस बाडर का मैं डबल करना बताऊंग जयाधा कंद जो है स्टार्ट करते देखें यह नॉर्मल नॉर्मल जो भूल होता है वो फोर पलाई का वो होल है और इसे 10 नमर की सलाई से बुनाई करने होती है तब इसकी बुनाई जो है अच्छी होती है बत हम जब डबल करने के हम फंदे डालेंगे तो हम 12 नंबर के सलाई में रागे हम दस नंबर के सलाई में डालेंगे तो यह देखिए हमारे बारे नंबर की सलाई है और मैं 11 अमि hum स्व्याम चाहिए आगे प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जितने फंदे आपको प्रोजेक्ट को बनाने के लिए चाहिए है उसका आधा प्लस वन इस तरह से आपको फंदे इसमें डालने हैं तो हमें उपर हमें 20 फंदे चाहिए इसमें मैं 11 फंदे डाली हूं 20 का आधा 10 प्लस वन 11 फंदे डाली हूं अब देखें आगे कैसे करेंगे अब हम पतली यह हम 10 नमर में बुनाई होने वाली उल को हम 12 नमर में के निडिल में क्यों फंदे डालें यह हम आगे बताएंगे स्टेप बाई स्टेप इसके दो कारण है मैं आगे बताऊंगी आप वीडियो को एंट तक देखें अब देखें पहला फंदे हम सीधा बून लिए ऐ ठागा अगे करेंगे अब फिर यह से सीधा बूनेंगे अ त्यान दागा के करेंगे सीधा बूनेंगे इस तरह से सारे फंदे को हम बोल लीएगे हेख q ऍaa झाल झाल इतना बुनाई करने के बाद यह फर्स्ट रो है से बुनाई करने के बाद इसमें देखिए हमारे 20 फंदे चाहिए वह 20 फंदे हमारे इसमें आ गए देखिए यहां पर एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो तस आ गए इसमें 20 फंदे अब देखिए अब यहां से हम स्टार्ट करेंगे तो ये पहले फंदे हैं इसे हम ये उल्टा वाला फंदा है इसे हम स्लिप कर लेंगे और जो जाली बने फंदे हैं इस तरह के इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे और सीधा बुनेंगे धागा आगे करेंगे ये उल्टे वाले फंदे को बिना बुने उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे और इसे सीधा बुने लेंगे दागा आगे करेंगे उल्टा वाला फंदा को बिना बुने उतारेंगे और सिधे वाले फंदे को सिधा बुन लेंगे देखे उल्टा फंदा है इसे हम बिना बुने उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे और सिधे वाले फंदे को बुन लेंगे धागा आगे करेंगे उल्टे फंदे को बिना बुने उतारेंगे धागा पीछे करेंगे असीधे वाले फंदे को सिधा बुनेगे धागा आगे ये दिके उल्टे फंदे को बिना बुने उतार लेंगे धागा पीछे असीधे फंदे को बुल लेंगे उल्टे फंदे को बिना बुने उतारेंगे सिधा फंदा को बूल लेंगे उल्टा फंदा को बिना बुने उतारेंगे सिधा फंदा को बूल लेंगे धागा आगे और ये उल्टा फंदा है और ये लास्ट का फंदा इसे हम बूल लेंगे अब हम आते हैं दूसरी रो में पहला फंदा इसे हम स्लिप करेंगे धागा आगे और ये देखिए उल्टा फंदा है ये उल्टा इसे उल्टा स्लिप कर लेंगे धागा पीछे करेंगे और सीधे वाले फंदे को बोल लेंगे इस तरह से हम चार रो करेंगे जिसमें एक रो हम कर चुके हैं दूसरी रों मारे चल रही है तीसरी और चोती इस तरह से चार रों बनाएंगे उल्टा फंदा बिना बुने उतार लेंगे और सीधा फंदा बुने ना है तो चार रों पहले का उल्टा फंदा उतारेंगे और सीधा फंदा बुनेंगे उल्टा फंदा बिना मैं कि दिखेने मारे फ इस तरह से चार सो कम्पलेट होने के बाद देखिए इस तरह से दिखा ईसके बात देखे च्या करना है जो फंदे हमारी यह last में धागे बचे हैं लास्ट में जो फंदे डालता है यह फंदा बचते हैं उसे हम नीचे से खोलें है यह दागा को इसे खीच कर देखेंगे इजाद धागा जिधर से भी है इसको इस त entrat से खोलना है झाल कि अचरेगी लूब फ करना श्ठों लूबाटा सुप झालर कई वि टो वी नूबाट का लूबाटारे लूबाटार हनु कि लूजा दॉए लूबाट लूबाटे लूबाटार लूबाटी इस तरह से खुलने के बाद नीचे से हेंर डाब सदेख रहा है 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 यह दवलहों गया नीचे से आप को हे पर अब देखिये यह टू बैटू कैसे करना है दो सीधे 乐 tbsp क्यों खरना है पहले हम उल और यह नडील की बाद कर लें तोures बैसले नीडिल क्यों डालते हैं जब आप 10 नमर की नीडिल इस पर डालेंगे यह काफी लूज होगा वैसे आप जदी यह धागे जो हमारे बचते हैं इस धागे को आप ऐसे खीच सकते हैं खीचने के बाद थोड़ा टाइट होता है अभी के जो उन आते हैं ज्यादा तर वह इस तरह क्या जदी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं तो वह इस तरह काते हर उल्में यह इस टाइब से पाई जाते हैं जो खीचने के बाद वह फस्ते हैं और ठीक से खीचाते नहीं है वह तूट जाते हैं यह नहीं भी खीचाते हैं तो वह थोड़ा अच्छे नहीं आप जदी 10 नमबर की निडिल से इस तरह से करेंगे तो यह किसने की ज़रुत होगी जो खिचाएगा नहीं अभी के उल में इस तरह से होते हैं और जदी नहीं खिचाए तो यह काफी लोज हो जाते हैं इसलिए मैं यह पतली निडिल यूज़ कर रहे हूं अब आगे जो हम 10 नमबर की मिली यूज़ करेंगे देखे यह जो भी बुनाय प्रोजर्स करना चाहते हैं आगे आप 10 नमबर से कर सकते हैं तो तो दिखे अब यह करना है कि यह टू बै टू कैसे करना है तो देखे पहला फंदा जो हम सिलिप कर लेते हैं यह हमारा सीधा फंदा है अब देखिए यहां पर दूसरा फंदा भी हमें उल्टा चाहिए होगा तभी यहां पर दो फंदा उल्टा होगा तो यह देखिए यह सीधा फंदा है यहां पर यह फंदा उल्टा है और यह फंदा देखिए सीधा है इसके बाद वाला फंदा यह उल्टा है तो हम बैक गया धागा पीछे करेंगे और यहां पर देखें फिर यहां पर दो फंदा सीधा हो जाएगा एक फंदा सीधा और यह देखें दूसरा फंदा सीधा तो दो उल्टा दो सीधा हो गया धागा आगे फिर देखें यह उल्टा वाला फंदा इसे मुल्टा बुनेंगे अब इसके साथ हमें एक और उल्टा फंदा चाहिए तो यह हम बैक साइड से यह वाले उल्टे फंदे जो देख रहे हैं यह सीधे फंद है इसके बाद वाले उल्टे फंदे इसे बैक साइड से हम ले आएंगे आगे तो इस तरह से देखे यहां पर दो उल्टे फंदे हो गए इसे मुल्टा बुलनिए दो उल्टा हो गया दागा पीछे और यहां पर भी दो सिधे हो गए इसे हम सीधा बुल लेंगे दागा आगे करेंगे ये देखिए ये उल्टा फंदा है इसे हम उल्टा बुनेंगे इसके साथ के लिए में दूसरा उल्टा फंदा चाहिए तो बैक साइड से हम ये वाले उल्टे फंदे को लाएंगे आगे और ये सीधे फंदे को ले जाएंगे बीचे तो इस तरह से यहाँ पर देखिए उल्टे के साथ उल्टे आगए हां पर दोंदा कि फीर उल्टा हुआ दागा पीछे करेंगे यहाँ पर देखिए दोंदा सीधाly गया भानिया है यह बूलतband इसे हम उलटा सबने नहीं अब और दूसरा उल्टा फंदा होगे दो उल्टा हो गया दागा पीछे करेंगे फीर दो सिधा अगे 125 और दूसरा उल्टा की चाहिए थो बैक साइड से आम यह वाले उल्टे फंदे को लेंगे और सीध neutrack को पीछेए देंगे और इस इसे फिर यहाप दो उल्टा हो गये फिर यहापर दो शीधा जरूँ पर यह यह directamente लेधा कर दो सिधा जहां ऑन्य में Right को नहीं इस तरह से देखैं़ यहापर दो उल्टा दो सीधा हो गया आगे में थोड़ा साब को इस पर बना कर दिकाती हूँ इसमें देखें सिर्फ में दो लाइन बनाई हूं दो सीधे दो उल्टे इस तरह यह बन गया है तो यह प्रोसेस आपको जरूर पसंद आया होगा इसलिए आप लाइक करें कमेंट करें शेयर करें थेंक्स फुर वाची